नमस्कार प्यारे दर्शकों, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के इस यूट्यूब चैनल पर। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, हरियाणा में किसानों को दे दिया है एक बड़ा झटका, क्योंकि अब हरियाणा में नए ट्यूबवेल कनेक्शन पर झटका दिया है। ओपन कनेक्शन नहीं देगी सरकार, गिरता भूजल स्तर इसकी खास वजह, राज्य में छः लाख कनेक्शन मौजूद। तो हरियाणा में नए ट्यूबवेल कनेक्शन के लिए आवेदन करने वाले किसानों को सरकार ने झटका दिया है। राज्य में गिरते भूजल स्तर को देखते हुए प्राथमिकता के आधार पर ही नए आवेदक किसानों को नए कनेक्शन सरकार देगी। इसका खुलासा विधानसभा में एक सवाल का जवाब देते हुए मुख्यमंत्री ने किया है। सीएम ने कहा कि प्रदेश में पानी की कमी और उपलब्ध पानी के उचित उपयोग को सुनिश्चित करने के लिए सरकार सूक्ष्म सिंचाई अपनाने वाले किसानों को ओपन ट्यूबवेल कनेक्शन देना संभव नहीं है, क्योंकि अधिकांश क्षेत्रों में पानी ज़्यादा नीचे चला गया है। तो जी हाँ, बता दें कि हरियाणा में नए कनेक्शन लेने के लिए अस्सी हज़ार चार सौ अट्ठाईस किसानों ने आवेदन किया है। यह आवेदन 2014 से लेकर अब तक किए गए हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि वर्ष 2018 में आवेदन किए हुए ट्यूबवेल कनेक्शनों में से चवालीस सौ बारह कनेक्शन बकाया हैं। इन कनेक्शनों को तुरंत दिया जाएगा और तेईस चौबीस में इन कनेक्शनों से अगले कनेक्शनों के लिए डिमांड नोट जारी किए जाएंगे। तो राइट टू सर्विस में नहीं आएगी सेवा। तो मुख्यमंत्री ने अभी स्पष्ट कर दिया है कि ट्यूबवेल कनेक्शन देने की प्रक्रिया को सेवा का अधिकार अधिनियम के तहत लाना संभव नहीं है, क्योंकि ट्यूबवेल कनेक्शन में तीन घटक होते हैं। पहला प्राकृतिक, दूसरा पानी की उपलब्धता और तीसरा बजट। इन तीनों वजह के कारण सरकार इसको राइट टू सर्विस के दायरे में नहीं ला सकती है। तो यहाँ पर साफ साफ कहा है कि जहाँ पानी कम है वहाँ नहीं मिलेगा कनेक्शन। तो मुख्यमंत्री के द्वारा यहाँ पर बताया गया है कि ट्यूबवेल कनेक्शन देना संभव नहीं है, केवल सूक्ष्म सिंचाई अपनाने वाले किसानों को कनेक्शन दिए जाएंगे। पचास हॉर्स पावर यानी एचपी से अधिक कनेक्शन नहीं दीजिए, नहीं दिए जाएंगे। दस एचपी तक के लिए सोलर कनेक्शन भी दिए जाएंगे। तो सरकार दे रही है छः करोड़ सब्सिडी। तो मुख्यमंत्री ने एक ट्यूबवेल कनेक्शन पर सरकार की ओर से एक लाख रुपए की सब्सिडी दी जाती है। प्रदेश में छः लाख ट्यूबवेल कनेक्शन विधिवत चल रहे हैं और सरकार किसानों को लगभग छः हज़ार करोड़ रुपए की सब्सिडी सरकार दे रही है। ये बड़ी खबर आ रही है। फिलहाल यहाँ पर अब नए कनेक्शन अभी ऐसे नहीं मिलेंगे, बड़ी खबर है। जो शेष कनेक्शन है यानी कि कह सकते हैं अस्सी हज़ार चार सौ अट्ठाईस आवेदक में जो चवालीस सौ हैं, चवालीस सौ तेरह, वो कनेक्शन इस साल दिए जाएंगे। ये भी बड़ी खबर है, यानी कि तेईस चौबीस में कनेक्शन नहीं दिए जाएंगे।